Hello guys, welcome to my channel. तो आज की video the girl who can see smell drama explanation series की पार्ट 3 वीडियो होने वाली है। तो अगर आपने इस ड्रामा एक्सप्लेनेशन सीरीज की मेरे पिछले वीडियोस को नहीं देखी हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि ये वीडियो देखने से पहले आप उन वीडियोस को देख लें। इस ड्रामा एक्सप्लेनेशन सीरीज की पिछले सारे ही वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हो। तो विदाउट एनी डिले चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि छोड़ी मुगक को मारी की डेड बॉडी ढूंढने में हेल्प करती है और वह उस साइट में योमी छोड़िम को देख लेती है और उसे देखने के बाद उसे छोड़िम कुछ जाना पहचाना सा लगता है। तो वो डिटेक्टिव ओ से मिलने जाती है और डिटेक्टिव ओ योमी को देख के बिल्कुल भी खुश नहीं होते। यहाँ उन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि वो दोनों एक दूसरे को उस बारकोड मर्डर केस से पहचानते थे, जिस केस में तब छोड़िम के पेरेंट्स की मौत हुई थी और अब मारी की मौत हुई है। तो इस केस को मैं बारकोड मर्डर केस कह के एड्रेस करूंगी। तो योमी डिटेक्टिव ओ से योनसेल के पेरेंट्स के मर्डर केस की एक लौती विटनेस योनसेल यानी कि छोरिम के बारे में पूछती है। तो डिटेक्टिव ओ उसे झूठ बोलते हैं कि योनसेल उसके पेरेंट्स के मौत के बाद एक कार एक्सीडेंट में मर गई थी। तो इसका मतलब डिटेक्टिव ओ ने किसी को भी नहीं बताया था कि योनसेल अब भी जिंदा है और अब उसका नाम छोरिम है। तो योमी डिटेक्टिव ओ के बातों पे विश्वास नहीं करती और कुछ बातें करके वहां से चली जाती है। उधर मुगक जेही से मिलने जाता है, जहां उसकी मुलाकात डॉक्टर बेक्यूंग से होती है और मुगक डॉक्टर बेक्यूंग से पूछताछ करता है और उससे पूछता है कि मारी जब गायब हुई थी तब वो कहाँ था। तो बेक्यूंग बोलता है कि वो जेजू आइलैंड में था। तो बेक्यूंग से भी बातें करके मुगक को कुछ भी पता नहीं चलता। इसके बाद हम छोरिम को थिएटर में देखते हैं। वहाँ शो चल रही थी और उस शो में बेक्यूंग भी आया हुआ था, जो कि बार बार छोरिम को ही देख रहा था। तो छोरिम जब पानी पीने के लिए एक रूम में जाती है तब बेक्यूंग भी उसे फॉलो करते हुए बाहर जाता है और उसे पीछे से कुछ करने ही जाता है कि तभी वहाँ मुगक आ जाता है और मुगक को देख के बेक्यूंग वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद मुगक और छोरिम डिनर करने जाते हैं और वहाँ खाना खाते हुए अचानक से छोरिम की कॉन्टेक्ट लेंसेज वहाँ ही गिर जाती है और उसके नीले रंग के आँख को देख के वहाँ मौजूद सभी लोग उसे Monstar बोल के पुकारने लगते हैं, जिसको सुन के अपसेट होके छोरिम वहाँ से भाग जाती है। लेकिन मुगक उसे रोकता है और बोलता है, अगर तुम एक Monstar हो तो मैं भी तुम्हारे ही तरह हूँ। फिर वो दोनों एक जगह पर जाते हैं जहाँ मुगक उसे अपनी स्टोरी बताने लगता है कि 3 साल पहले उसके बहन के मौत के बहुत दिन बाद भी जब पुलिस उसके बहन के कातिल को ढूंढ नहीं पाई थी तब उसने पुलिस स्टेशन में जाके गुस्से में तोड़फोड़ किया था और बहन के मौत के दर्द में वो बहुत दिनों तक नहीं सोया था। फिर एक दिन अचानक से वो स्विम करते हुए एक्वेरियम में बेहोश हो जाता है और फिर उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। इसके बाद 10 दिन बाद उसको होश आती है, लेकिन होश आने के बाद वो देखता है कि वो कोई भी पेन फील नहीं कर पा रहा है और वो कुछ टेस्ट भी फील नहीं कर पा रहा है। ये सुन के छोरिम बोलती है कि अगर मैं तुम्हें मारूं तो भी तुम फील नहीं कर पाओगे। ये सुन के मुगक हंसने लगता है। तो मुगक की स्टोरी सुन के छोरिम का मूड पूरा ही ठीक हो जाता है और फिर वो दोनों एक कैफे में जाके फिर से उस शो को प्रैक्टिस करने लगते हैं। इस बार छोरिम मुगक को एक विग देती है पहनने के लिए। तो पहले मुगक वो विग नहीं पहनना चाहता था, तो छोरिम उसे बोलती है कि यही उसका लास्ट चांस है स्टेज में जाने का, अगर इस बार वो सक्सेसफुली स्टेज में परफॉर्म नहीं कर पाई तो उसके पापा उसे उस ट्रूप को छोड़ने बोलेंगे। ये सुन के मुगक बोलता है कि वो छोरिम को हेल्प करेगा ऑडिशन में अच्छे से परफॉर्म करने में। ये बोल के वो उस विग को पहन के छोरिम के साथ प्रैक्टिस करने लगता है। अगले दिन मुगक जेही को लेकर मॉर्ग में जाता है, जेही को मारी की डेड बॉडी दिखाने के लिए, क्योंकि जेही मारी का बॉयफ्रेंड था और मारी की डेड बॉडी को देख के जेही रोने लगता है। फिर मारी के केस को इन्वेस्टिगेट करते हुए डिटेक्टिव की मुगक से पूछता है कि कैसे उसको पता चला कि मारी की गाड़ी उस रिवर में ही होगी। ये सुन के मुगक बोलता है कि उसने सिर्फ गेस किया था और ये सुन के योमी शक की नजरों से मुगक को देखती है। इसके बाद डिटेक्टिव ए मारी के फॉरेंसिक रिपोर्ट के बारे में सभी से डिस्कस करते हैं कि मारी को किलर ने वैसे ही मारा है जैसे बारकोड किलर उसके सभी विक्टिम्स को मारता है। उधर हम छोरिम को देखते हैं जो कि थिएटर में थी और आज थिएटर में वो और मुगक ऑडिशन में परफॉर्म करने वाले थे। तो मुगक काम में इतना बिजी था कि वो ऑडिशन में पहुंच नहीं पाता। तो बहुत टाइम होने के बाद भी मुगक जब नहीं पहुंचता तब छोरिम खुद ही अकेले स्टेज में परफॉर्म करने लगती है और उससे अकेले देख के डायरेक्टर बहुत ही गुस्सा हो जाते हैं और छोरिम को परफॉर्म करना बंद करने बोलते हैं, जिससे छोरिम दुखी हो जाती है। फिर ऑडिशन खत्म होने के बाद थिएटर के सभी मेंबर्स डिनर पे जाते हैं और तब छोरिम को वहाँ देख के डायरेक्टर बहुत ही हर्षली छोरिम को बोलते हैं कि तुम अब से हमारे थिएटर का मेंबर नहीं हो, तो तुम हम लोगों के साथ ज्वाइन नहीं कर सकती। ये सुन के छोरिम को बहुत ही बुरा लगता है। इधर मुगक अपना काम खत्म करके थिएटर पहुंचता है, लेकिन तब तक तो ऑडिशन खत्म हो चुकी थी। तो वो छोरिम को ढूंढने के लिए बाहर जाता है, जहां उसे एक जगह पर थिएटर के लोग दिखाई देते हैं। तो उन लोगों को देख के वो छोरिम के एक सीनियर से छोरिम के बारे में पूछता है। तो वो सीनियर उसे बताती है कि मुगक ने ऑडिशन मिस कर दिया था, इसीलिए छोरिम दुखी होके अब भी एक रेस्टोरेंट में अकेले बैठी हुई है। ये सुन के मुगक उस रेस्टोरेंट में जाता है, जहाँ वो देखता है कि छोरिम बहुत ही ड्रिंक कर रही है। तो वो उसे सॉरी बोलता है और फिर उसको एक पार्क में ले जाता है, जहाँ छोरिम हंसते हंसते अचानक रोने लगती है क्योंकि वो बहुत ही दुखी थी इस बात से कि वो अब कभी भी स्टेज में परफॉर्म नहीं कर पाएगी और छोड़िम को ऐसे रोते हुए देख मुगक को बुरा लगता है। फिर मुगक छोड़िम को घर भेजने के लिए एक टैक्सी बुलाता है, लेकिन वो टैक्सी में नहीं चढ़ती। तो मुगक छोड़िम को अपने पीठ में उठा के घर ले जाने लगता है, लेकिन तब भी छोड़िम नशे की हालत में मुगक को उसके घर का पता नहीं बता पाती। तभी मुगक को एक बात याद आती है। उधर रियोमी पुलिस स्टेशन में बारकोड किलर के विक्टिम्स को देखती रहती है, जहां छोड़िम के पेरेंट्स की भी फोटो थी। तभी वहां मुगक आके योमी को बोलता है कि शायद बेक्यूंग ने ही मारी को मारा है, क्योंकि मारी के गायब होने के टाइम उसका जेजू आइलैंड में रहना बहुत ही सस्पिशियस है और मारी के कॉल रिकॉर्ड में भी उसका लास्ट कॉलर बेक्यूंग ही था। तो ये भी हो सकता है कि शायद बेक्यूंग ने मारी को मार के फिर जेजू आइलैंड में गया था। ये सब कुछ बोल के मुगक योमी को बोलता है कि वो इस केस में बेक्यूंग के एंगल को फिर से जांच पड़ताल करेगा। तभी वह योमी के सामने छोरिम आती है जो कि नशे के हालत में थी और उसे देख के योमी योनसेल यानी कि छोरिम की ही फोटो को देखती है और पहचान जाती है कि छोरिम वही विटनेस है जिसके पेरेंट्स को 3 साल पहले उसी बारकोड किलर ने मार डाला था। तो क्या अब योमी छोरिम को उसके पास्ट के बारे में बता देगी? ये हमें अगले पार्ट में पता चलेगा। तो यहाँ पे ये पार्ट खत्म होती है, मिलते हैं अगले पार्ट में। Stay tuned.